हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही Tasty Pastry, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम सामान में आप इसे झटपट से बना सकते हो। तो जब भी आपका मन हो इस तरीके से पेस्ट्री बनाने का तो आप बनाना और हमें कमेंट करके बताना आपको रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसे बनाने के लिए मैंने ये वाला बिस्किट का इस्तेमाल किया। ये पाँच रुपये वाले मैंने चार पैकेट लिए हैं। आप कोई भी क्रीम वाला, चॉकलेट क्रीम वाला इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसको हम खोल कर और एक बर्तन में डाल देंगे। तो ये हो चुका है। अब दोस्तों हम इसकी क्रीम को अलग कर लेंगे। तो हम इस तरीके से बिस्कुट को, जो इसकी क्रीम है बिस्किट के अंदर, उसको अलग कर लेंगे। तो मैं सारी क्रीम को अलग कर लेती हूँ इसी तरीके से, एकदम फटाफट से हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर सारी क्रीम अलग हो गई हैं, तो हम इसको साइड में कर देंगे और जो हमारा बिस्किट है इसको हम क्रश कर लेते हैं इस तरीके से। और ये बिस्किट बहुत ही आसानी से क्रश हो गया है, आप देख सकते हो। तो बस अब हम इसमें दूध डाल देंगे। तो दूध हमें उतना डालना है जिससे कि आसानी से इसका पेस्ट बन जाए। तो मैंने थोड़ा सा दूध डाला है, इसे मिक्स किया है और थोड़ा सा दूध और डाल रही हूँ। तो लगभग एक कटोरी दूध का इस्तेमाल हुआ है। तो इसे हम कंटिन्यूसली चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट बाद आप देखोगे एकदम ये स्मूथ हो चुका है और हमारा बैटर बन करके रेडी है। तो हम इसे दो मिनट के लिए साइड में कर देंगे और हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक भगोने को रख दे रही हूँ प्री हीट करने के लिए। इसमें स्टैंड लगाकर इसको ढक के पाँच से सात मिनट के लिए रख देंगे। आप कुकर या कढ़ाई में भी बना सकते हो। तो आज मैं इसको एक टिफ़िन में बना रही हूँ, तो टिफ़िन को मैं ग्रीस कर ले रही हूँ। अगर आप चाहो तो आप नॉन स्टिक पैन में भी बना सकते हो। आप उसको ग्रीस करके और डायरेक्ट आप उसको कढ़ाई को गैस पे चढ़ा के बना सकते हैं। तो अब हमारा सारा काम हो गया है। तो इसमें मैं पिंच भर बेकिंग सोडा डाल रही हूँ ताकि हमारा जो बिस्किट है यानी कि जो पेस्ट्री बने वो हल्की सी फूली फूली बने। तो वो मैंने डाला, थोड़ा सा दूध डाला और हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी क्या है। तो इसको हम इस टिफ़िन में डाल देंगे। सारा जो हमने बैटर रेडी किया है उसको सारा बैटर को हम इस टिफ़िन में डाल देंगे। तो आप देख सकते हो बस इसको हल्का सा टैप करेंगे और इसको ले चलते हैं भगोने में रखने के लिए। तो भगोने को हम सावधानी से खोल देंगे और इसमें हम इस टिफ़िन को इस तरीके से बीच में रखेंगे। और आप देख सकते हो एकदम अच्छे से मैंने बीच में रख दिया है। तो बस इसको ढक करके हम बीस से पच्चीस मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। तो हम इसको ढक देंगे और बीस से पच्चीस मिनट का वेट करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको 25 मिनट पका लिया है और अब हम इसको ओपन करके चेक कर लेते हैं। तो ये काफ़ी गर्म होता है, आप ध्यान से खोलना। और एक मैं यहाँ पे टूथपिक डाल के आपको दिखाती हूँ तो एकदम साफ़ निकल रही है, मतलब ये हमारा केक बन करके रेडी हो चुका है। तो मैं इसको बाहर निकाल के रख देती हूँ, थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब इस्तेमाल करेंगे। तब तक हमने जो ये क्रीम को अलग करी थी उसमें हम थोड़ा सा दूध डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसे हम कंटिन्यूअसली दो तीन मिनट तक चलाते रहेंगे और थोड़ी देर बाद आप देखोगे इस तरीके से ये हो गया है। तो अब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ले लेंगे चॉकलेट और ये भगोना हमारा अभी काफ़ी गर्म है तो मैं इसी में रख कर इसको हल्का सा पिघला लेती हूँ। तो इसको हम इस तरीके से चलाते रहेंगे और एक मिनट बाद आप देखोगे तो ये अच्छे से पिघल गया होगा। और इसमें मैं थोड़ा सा दूध डाल दे रही हूँ ताकि एकदम अच्छे से इसमें स्मूथ टेक्सचर आ जाए। और हम इसे कंटिन्यूअसली चलाते हुए इसको मैंने एक मिनट तक पका लिया है और आप ये देखिए एकदम बढ़िया हो चुका है। तो इसको मैंने यहाँ रख दिया है और इसी बर्तन में ये जो हमने बिस्किट वाला जो क्रीम का बना के रेडी किया था ना, उसको भी इसमें डाल के और अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर बाद आप देखोगे इसका टेक्सचर इस तरीके से है। मैं थोड़ा सा इसमें काजू क्रश करके डाल रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो डालो चाहो तो मत डालना। और इस स्टेज पर आप इसको फ्रीज में 10 मिनट के लिए रख दीजिए ताकि हमारा पेस्ट है जो है थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। और हमारा ये जो पेस्ट्री है अच्छे से ठंडी हो चुकी है तो मैं इसको किनारे से हल्का सा चाकू लगा देती हूँ ताकि अगर कहीं चिपका हो तो छूट जाए। और इसको मैं एक प्लेट में इस तरीके से पलट दे रही हूँ, आप देख सकते हो। और हमारा केक एकदम अच्छा सा पका हुआ है। तो अब हम इसको चौकोर आकार देंगे, तो इसके लिए हम इसको चारों तरफ से हल्का हल्का सा कट कर देंगे। तो ये हो चुका है और अब मैं इसको इस तरीके से बीच से कट कर दे रही हूँ। और आप देख सकते हो एकदम अच्छे से हमारा केक बन कर के रेडी हुआ था। तो अब मैं इसके ऊपर ये जो हमने पेस्ट बनाकर रेडी किया था ना, इसको इस तरीके से पूरे पे फैला देंगे। अगर आप इसको 10 मिनट के लिए फ्रीज में रख दोगे तो ये काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा, तब और ज़्यादा आसानी होती है इसको लगाने में। तो इसके बाद मैंने इसको उठाकर इसके ऊपर रख दिया है और इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा ये पेस्ट लगा देंगे। और इसमें जो मैंने काजू डाला है वो बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास होगा तो डाल देना, वरना कोई बात नहीं। वैसे भी ये आप मतलब काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। और अब मैं इसको बीच से इस तरीके से कट कर देती हूँ।
और ये एकदम सॉफ्ट बना हुआ है। तो मैं इसको एक प्लेट में निकाल दूँगी। तो सावधानी से उठा के रखिए। और अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा चॉकलेट डाल दे रही हूँ ताकि ये देखने में अच्छा लगे और साथ ही साथ खाने में भी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है अगर हम चॉकलेट का इस्तेमाल कर देते हैं। वैसे आप गार्निशिंग अपने हिसाब से कर सकते हो। तो हमारा ये बहुत ही Tasty Pastry बन करके रेडी हो चुका है। तो दोस्तों, अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye.